हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे ARS और BYS के बीच में जो E C S T ten Krefeld का जो ये मुकाबला होने वाला है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं दोनों ही टीमों के सारे प्लेयर्स का करियर रिजल्ट आपको बताऊंगा दोस्तों कि कौन से प्लेयर ने अपने करियर के अंदर कितने मैचेस खेले हैं, कितने स्कोर करा है, कितने विकेट्स निकाले हैं, सारे इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड करने वाला हूँ बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों किसे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए लेना सही रहेगा, सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स में आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड करूंगा। तो एक बार इस वीडियो को अंत तक जरूर वॉच करना ताकि जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी है इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप इस मैच के अंदर बेहतर से बेहतर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के team आप बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाइयों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूँगा इस चैनल पर आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना दोस्तों। आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, तो हमें लाइक करके सपोर्ट ज़रूर करना। और सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। देखो यहाँ पे ना दोस्तों आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद फाइनल team आपको यहीं पर मिलता है। अगर हमारे team में कोई भी चेंजेस आता है, कोई भी अगर बदलाव आता है तो फाइनल team आपको यहीं पे मिलेगा। तो एक बार ज्वाइन ज़रूर कर लेना दोस्तों, आपके हेल्प करने के लिए ही बनाया गया है। तो चलिए अब स्टेट्स की ओर आगे बढ़ेंगे। देखो ये जो मैच है बेयर ओडेगन क्रिकेट ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा और यहाँ का पिच कंडीशन की बात करते हैं तो पहली बात टाइमिंग देख लें, चार बजे शाम में ये मुकाबला पहला मुकाबला देखने को मिलेगा। दूसरा मैच जो है छः बजे देखने को आपको मिलने वाला है। यहाँ का पिच कंडीशन की बात करते हैं दोस्तों तो ये जो पिच है ना एक बैलेंस पिच आप कह सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा अगर आप देखेंगे तो एक्स्ट्रा सपोर्ट बैट्समैन को देखने को मिलने वाला है इस ग्राउंड पे। ठीक है, आपको सौ रन के आसपास एक एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पे देखने को मिलेगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों ARS के team के बारे में। इमरान अफजाल जो कि बारह मैचेस अपने टी टेन के करियर में खेला हुआ है, एक सौ बीस रन स्कोर करा है दोस्तों। बल्लेबाजी से इनका रिकॉर्ड शानदार है, बॉलिंग से कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। प्रतीक हर्ष जो कि छः मैच के अंदर देखेंगे एक सौ चौंसठ रन स्कोर करा है। देखो दोनों ही प्लेयर का अगर आप रिकॉर्ड देखते हैं ARS के team की तरफ से विकेट कीपिंग सेक्शन में तो बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहेंगे। दोनों में से किसे भी आप ट्राई कर सकते हैं। हाँ, इमरान अफजाल जो कि आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट्स दे सकते हैं, तो ये थोड़ा आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा।
बैटिंग में देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे वरुण रेड्डी खेलते हुए नजर आएंगे, जो 9 मैच के अंदर देखो 120 रन बनाए हैं और 3 विकेट निकाले हैं। इनका बल्लेबाजी काफ़ी मजबूत है। देखो बल्लेबाजी कम की है अपने करियर के अंदर, लेकिन इस मैच के अंदर खेलते हैं वरुण रेड्डी, तो ध्यान रखना बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे और इस वजह से team में इनको लाया गया है। हाल और बॉलिंग भी करते हैं। टी टेन के 2021 का रिकॉर्ड देखोगे तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से काफ़ी शानदार है, तो इसी वजह से ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है आपके team के अंदर, तो इन्हें अपने team के अंदर ज़रूर ट्राई करना आप। बाकी यहाँ पे राज की बात करेंगे तो 2 मैच के अंदर दोस्तों 2 विकेट इन्होंने निकाला है। अखिल की बात किया जाए दोस्तों, ये अभी तक देखोगे बैटिंग बॉलिंग से रिकॉर्ड इनके नाम नहीं है, तो इन्हें अगर आप चाहें तो ड्रॉप कर सकते हैं। लेकिन ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे दोस्तों तो फ़हीम जान जो कि यहाँ पे टी टेन दो हज़ार इक्कीस में देखोगे तो 9 मैच के अंदर 203 रन स्कोर कराया प्लस 1 विकेट निकाले। दोस्तों इनका बैटिंग देखोगे तो बहुत मजबूत है और आप इनको एज ए बैट्समैन ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। देख सकते हैं दोस्तों बैटिंग से काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस है इनके पास। ARS के team की तरफ से बेस्ट प्लेयर है। मुबासर की बात करते हैं दोस्तों, 8 मैच के अंदर 77 रन स्कोर कराया प्लस 8 विकेट निकाले हैं। तो ये बैटिंग तो करेंगे ही, साथ ही साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे, तो इन्हें भी अपने team के अंदर आप जरूर ट्राई करना दोस्तों। जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से इनका रिकॉर्ड सुपर्ब है, तो इन्हें भी अपने team के अंदर आप लेते हुए चलना। बाकी अहमद रसद की बात करते हैं दोस्तों, ये जो प्लेयर है ना, ये दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अहमद शाह, जो कि यहाँ पे टी टेन दो हज़ार इक्कीस में एक ही मैचेस खेला हुआ है और 2 विकेट इन्होंने अपने नाम करा है। लेफ्ट हैंड फास्टर बॉलर है दोस्तों। लेकिन बॉलिंग में अगर आप चेक करते हैं दोस्तों, ये दीपंकर बनर्जी जो कि आपके लिए बेस्ट रहेगा। 6 मैच के अंदर देखोगे 3 रन लेकिन 5 विकेट इन्होंने अपने नाम करा है। बॉलिंग बहुत सुपर है दोस्तों ARS की team की तरफ से, ये कंफर्म आपको यहाँ पे 2 ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और आप इनको एज ए बॉलर ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। और उस्मान की बात करते हैं दोस्तों, टी टेन दो हज़ार इक्कीस में 8 मैच के अंदर 1 रन और 7 विकेट अपने नाम करा है। देखो बॉलिंग देखोगे तो बहुत सुपर्ब है, राइट आर्म फास्टर बॉलर है दोस्तों। और ये जो है ARS के team की तरफ से आपको फास्ट बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे, बेहतरीन गेंदबाज है। बाकी परवीज़ सिराज की बात करते हैं तो ये जो प्लेयर है यहाँ पे देख सकते हैं टी टेन दो हज़ार इक्कीस, बीस, इक्कीस, बाईस, 3 साल का रिकॉर्ड है, जो कि 24 मैचेस खेले, एक सौ सैंतालीस रन बनाया है और 18 विकेट अपने नाम करा है। देखो बॉलिंग के मामले में देखोगे तो यह प्रवीण सिराज जो कि यहाँ पे ARS के team की तरफ से बेहतरीन गेंदबाजों में से एक है। बाकी तगीर खान की बात करेंगे, 7 मैच के अंदर 43 रन स्कोर करा है प्लस 10 विकेट इनके नाम है। ये team के सुपर गेंदबाज है, इन्हें भी अपने team के अंदर आप ट्राई करना। बिलाल की बात करेंगे, 2 मैच के अंदर इनका हालांकि बैटिंग बॉलिंग से कुछ खास रिकॉर्ड रहा नहीं है। बाकी जुनियल हसन जो कि एक मैच के अंदर 1 विकेट निकाला हुआ है, लेकिन बेंचेस की बात करें, बेंचेस प्लेयर के रिकॉर्ड की बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे उसामा अली जो कि 4 मैच के अंदर देखोगे 7 रन लेकिन 2 विकेट निकाले हैं दोस्तों। ये जो देखो ये बेंचेस यहाँ तक एक प्रॉबल प्लेइंग 11 था ARS का, लेकिन अब अगर बेंचेस प्लेयर का रिकॉर्ड अगर आप देखते हैं तो देख लो ये भी, ये भी काम आएंगे अगर लाइनअप के बाद ये खेलते हैं तो। 4 मैच के अंदर 7 रन लेकिन 2 विकेट है इनके नाम। हसमी 8 मैच के अंदर देखोगे 79 रन प्लस 13 विकेट इनके नाम है। तो ये बेंचेस प्लेयर का दो, दो प्लेयर है जो आप इनका रिकॉर्ड देख सकते हैं। ये ARS का सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड है भाइयों।
देखो इसमें से जो भी आपको बेटर लग रहा है प्लेयर्स का स्टैट्स को फॉलो करते हुए ईजी आप यहाँ से team बना सकते हैं। लेकिन BYS की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको साजिब खान जो कि पंद्रह मैचेस इन्होंने खेले हैं अपने टी टेन के करियर में, चार मैच चालीस रन इन्होंने बनाया है, पंद्रह मैच के अंदर चालीस रन चार विकेट अपने नाम करा है। हुमायूं भट्ट हुमायूं भट्ट जो कि नौ मैच के अंदर एक सौ चौरानवे रन स्कोर कराया दोस्तों, इनका भी रिकॉर्ड बैटिंग से काफ़ी मजबूत है। लेकिन बैटिंग में चेक करते हैं तो अरसलन नौ मैच के अंदर देखोगे तेरह रन बनाया और चार विकेट अपने नाम कराया दोस्तों। बैटिंग कुछ खास नहीं है, लेकिन बॉलिंग देखोगे तो बहुत शानदार बॉलिंग करा है, तो इनको अपने team में आप एज ए बॉलर ले सकते हैं। देखो बैटिंग तो करेंगे ही, एवरेज का बैट्समैन है, लेकिन ये बॉलिंग भी करते हैं, ये काफ़ी अच्छी बात है। बाकी एयाज अहमद जो कि टी टेन दो हज़ार बीस इक्कीस का रिकॉर्ड देखोगे ट्वेंटी एट मैच के अंदर दोस्तों तीन सौ छः रन स्कोर कराया प्लस सात विकेट निकाले हैं। ऑफ स्पिनर है, राइट हैंड बैटिंग भी करेंगे, इन्हें भी अपने team के अंदर आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट्स दे सकते हैं। उस्मान की बात करेंगे दोस्तों, इनका रिकॉर्ड अगर आप देखते हैं, एक ही मैचेस खेला हुआ है दोस्तों, सत्रह रन स्कोर कराया प्लस एक विकेट इन्होंने इन्होंने अपने नाम कराया। वजीद इनका कोई रिकॉर्ड नहीं, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। ताला अकबर जो कि यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीस मैच के अंदर एक सौ बहत्तर रन, बॉलिंग से फ्लॉप रहा है दोस्तों, आप इनको एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हैं, जो बैटिंग के मामले में देखोगे तो बहुत शानदार है। ऑलराउंडर में दोस्तों मोहम्मद अहमद जो कि एक मैच के अंदर तेईस रन एक विकेट इन्होंने अपने नाम करा है। फैजाल की बात करते हैं दोस्तों, दो मैच के अंदर देखोगे बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा है, तीनों अगर आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं। वहीं अगर बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे बसरत अहमद के बारे में, तीन मैच के अंदर तैंतीस रन स्कोर कराया प्लस चार विकेट इन्होंने अपने नाम करा है। बैटिंग कुछ खास नहीं है दोस्तों, लेकिन आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे, ये काफ़ी बेहतरीन है। और बॉलिंग देखोगे तो ऑफ स्पिन करते हैं और इन्हें अपने team के अंदर आप ज़रूर ट्राई करना, ये आपको दो ओवर तक कन्फर्म गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। और वहीं अगर बात करेंगे अलीमुल्लाह के बारे में, इन्होंने दोस्तों एक ही मैचेस खेला है, एक आठ रन बनाया है, एक विकेट निकाला है। राज की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे राज भूषण जो कि नौ मैच के अंदर आठ विकेट अपने नाम करा है। मोहम्मद आसिफ यहाँ पे दो मैच के अंदर एक सौ तैंतीस रन इनके रिकॉर्ड है, देख सकते हैं ये टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है इनका। लेकिन बॉलिंग में अगर आप चेक करते हैं तो यहाँ पे ताहा हसन खेलते हुए नजर आएंगे दोस्तों, जो टी टेन दो हज़ार इक्कीस में देखोगे तो नौ मैच के अंदर बत्तीस रन स्कोर करा है प्लस आठ विकेट इन्होंने अपने नाम करा है। team के बेहतरीन गेंदबाजों में से एक है दोस्तों, जो दो ओवर तक कंफर्म गेंदबाजी करेंगे। गौहर सुल्तान जो कि तीन मैच के अंदर देखोगे एक रन और तीन विकेट इन्होंने अपने नाम करा है दोस्तों। बाकी असमारी की बात करेंगे, दो मैच के अंदर तेरह रन प्लस एक विकेट इन्होंने अपने नाम करा, ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर है। ताहा खान की बात किया जाए दोस्तों, एक मैच के अंदर छब्बीस रन बनाया हुआ है, यहाँ तक एक प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन था, लेकिन बेंचेस प्लेयर का रिकॉर्ड आप देख सकते हैं। बसरत परवेज की बात करेंगे, नौ मैच के अंदर दोस्तों एक सौ अस्सी रन स्कोर करा है। शमील की बात करेंगे, नौ मैच के अंदर एक सौ आठ रन स्कोर करा है दोस्तों। बैटिंग इनका काफ़ी शानदार है, एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हैं, जो बढ़िया गेंद बढ़िया बैटिंग करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। जैन मसूद जो कि एक मैच के अंदर दो रन और दो विकेट इन्होंने अपने नाम करा है। ये देखो ये बेंचेस प्लेयर का रिकॉर्ड है, ठीक है, जो बेंचेस प्लेयर का लिस्ट में इनका नाम था, मैं सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड दिखा देता हूँ। वकास पतमी जो कि नौ मैच के अंदर एक सौ पचपन रन है और नसीब आठ मैच के अंदर सत्ताईस रन और चार विकेट अपने नाम करा। राइट आर्म फास्टर बॉलर है, ध्यान रखना, अगर खेलते हैं तो आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे।
तो ये सारे प्लेयर का रिकॉर्ड है दोनों ही टीमों का, सारे प्लेयर्स का स्टैट्स आप देख सकते हो दोस्तों। इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर को देखते हुए, स्टैट्स को फॉलो करते हुए अगर आप चाहें तो यहाँ से इजी team आप बना सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक team बना के रखा है बिफोर लाइनअप। चलिए उस team की ओर आगे बढ़ते हैं भाइयों। शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। एच भट्ट को मैं ट्राई करूंगा BYS के team की तरफ से, मैं इनको ट्राई करने वाला हूं। याद रखना मैंने कहा था कि BYS के team की तरफ से एस खान का भी रिकॉर्ड शानदार है, अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हैं। मैं एच भट्ट को ट्राई करूंगा, इनका रिकॉर्ड मुझे ज़्यादा बेटर लगा है तो मैं इनको ट्राई करने वाला हूँ। अगर आप चाहें तो इन दोनों में से किसी एक को भी ट्राई कर सकते हैं। बैटिंग में देखेंगे दोस्तों, मैंने तीन बैट्समैन को ले रखा है। भी रेड्डी, ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। आई अहमद को मैंने ट्राई करके रखा है और यहाँ पे टी अकबर, ये BYS के team की तरफ से इनका सिलेक्शन कम है अभी, लेकिन अगर ये खेलते हैं तो इनका रिकॉर्ड मैंने आपको दिखाया, एक्सपीरियंस बहुत शानदार है। तो मैं इन तीनों को ट्राई करता हूँ। ए सिद्दीका का रिकॉर्ड आपने देखा है, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। दोस्तों ऑलराउंडर में बात करेंगे तो हमने तीन ऑलराउंडर को ले रखा है। एफजान बेस्ट रहेंगे यहाँ पे ARS के team की तरफ से, ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। बी अहमद को मैं ट्राई करने वाला हूँ। ये तीन खिलाड़ी आपके team में होना बहुत ज़्यादा जरूरी है दोस्तों, जो बैटिंग बॉलिंग दोनों सबको पॉइंट देंगे और ऑलराउंडर सेक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। बाकी अगर आप चाहें तो एफ लोधी को भी ट्राई कर सकते हैं, बाकी का रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है। दोस्तों अगर आप बॉलिंग में चेक करते हैं तो मैंने चार बॉलर को ले रखा है। डी बनर्जी बेस्ट रहेंगे, टी हसन को मैंने ट्राई करके रखा है और सजाद को ट्राई करूंगा और यहाँ पे पीर सजाद, जो कि ये तीन चार खिलाड़ी है, तीन खिलाड़ी ARS के team की तरफ से और BYS के team की तरफ से only one T Hasan, T Hasan को मैंने ले रखा है, जो कि चारों के चारों बॉलर आपको कंप्लीट आपको यहाँ पे दो दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। ये तीनों फास्टर गेंदबाज है दोस्तों और पी सजाद जो है यहाँ पे आपको स्पिन करते हुए नजर आएंगे। अब रहा कैप्टनसी की बात, तो कैप्टनसी के लिए मैं अफजान को ट्राई करूंगा। बैटिंग बॉलिंग दोनों से इनका काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस है और भी रेड्डी को मैं फिलहाल वाइस कैप्टनसी के लिए ले रहा हूँ। तो भाइयों ये मेरे साइड से team है, इसमें अगर आपको एक दो प्लेयर चेंजेस करना है तो अपने साइड से आप चेंज कर सकते हैं। I hope friends आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ हेल्प मिला होगा। तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक और चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thanks for watching.